आप देख रहे हैं सियासत बाहुबली से पॉलिटिक्स में आने वाले पप्पु को इसी जमाने में लालू की राजनेतिक विरासत का उत्तर अधिकारी माना जाता था लेकिन आज पप्पु यादव लालू और उनकी पार्टी राजत के लिए बैड एलिमेंट बन चुके हैं बिहार के मधेपुरा से निर्दलिय सांजद रहे पपु यादव ने अपनी बिहार से तिहार की यात्रा यानी पटना की जेल से लेकर दिली के तिहार जेल तक का सफर तै किया है पपु यादव संगीन आरूप में 17 साल से अधिक समय जेल में बिता चुकी हैं पपु यादव ने अपने करियर के शिर्वात विधायक के तौर पर की थी पपु यादव ने 1990 में मधेपुरा से विधान सवा का चुनाव लड़ा और जीत हासिल की उसके बाद उन्होंने पूर्णिया से दसवी लोग सवा के लिए चुनाव लड़ा और वहां भी जीत हा यादव ने साल 1999, 1996, 1999 और 2004 में लोग सवा चुनाव जीता जिसके बाद 2015 में आरजेडी से पपु यादव को निकाल दिया गया था राजन से निकाले जाने के बाद पपु यादव ने अपनी नई पार्टी बनाई और नाम रखा जन अधिकारी पार्टी पपु यादव के परिवार में उनके माता पिता के अलावा एक छोटी बहन है जो डॉक्टर है उनके बहनों ही फरुखा बाद में कई मैडिकल कॉलिग चलाते हैं पपु का एक बेटा और एक बेटी है बेटे सार्टक रंजन दिली अंडर 19 प्रिकेट टीम के उप कप्तान है जबके उनके बेटी दिली में बढ़ती है पपु को भरोसा है कि उनका बेटा एक दिन बड़ा प्रिकेटर बनेगा आली में पपु यादफ काफी चर्चा में है उन्होंने सारेन लोगसवा से सांसद राजी प्रताप रूडी की सांसद निदी से खरी दी गई दो दर्जन से अधिक एंबुलेंस खोज निकाली थी जिसके बाद से बिहार सरकार ने उन्हें जेल में बंद कर दिया है शोशल मीडिया पर पपु यादफ को देश के लोगों का काफी समर्थन मिल रहा है बाहु बली से लेकर एंबुलेंस पकड़वानी को लेकर काफी चर्चा में रहे पपु यादफ अभी शोशल मीडिया पर हीरो बने हुए हैं ऐसे ही राजनीता के बारे में जानने के लिए आप देखते रहे हैं म्रदुभाशी